नमस्कार दोस्तों, Income Tax Portal पर दो बड़ी अपडेट आई है। ये लेटेस्ट अपडेट है जिसको जानना आपके लिए जरूरी है। आज के इस वीडियो के अंदर हम इन दो नई अपडेट के बारे में आपको डिटेल जानकारी देंगे कि क्या नई अपडेट आई है, यानी अब Income Tax Portal पर ये दो बड़ी अपडेट आपको देखने को मिल जाएगी। एक इनकम टैक्स रिटर्न फाइलर जो है उन लोगों के लिए जानना बहुत ज्यादा जरूरी है कि क्या-क्या अपडेट जो है Income Tax Portal पर आती रहती है, जिसके लिए हम आपको अपडेट करते रहते हैं। तो दोस्तों जो नई अपडेट आई है जिसके बारे में हम बात करेंगे, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लीजिए ताकि आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशन रिगार्डिंग हमारे वीडियो से रेगुलरली मिलते रहे। आइए स्टार्ट करते हैं अपने आज के वीडियो को बिना देरी करते हुए। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपना आज के वीडियो को और बात करते हैं Income Tax Portal पर जो दो नई अपडेट आई है वो अपडेट रिफंड रिलेटेड दी गई है। आइए एक एक करके दोनों अपडेट के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले जो अपडेट दी गई है, इनकम टैक्स रिटर्न अगर आप फाइल करते हैं तो उस केस में अगर आप कोई रिफंड क्लेम करते हैं और आपका रिफंड जो है कई बार ऐसा होता है जो आपके अकाउंट में नहीं आता, जिस वजह से जो टैक्स पेयर है, जो करदाता है, वो Income Tax Portal पर जाकर नो योर रिफंड स्टेटस में अपना पैन नंबर डालता है और वहां पर असेसमेंट ईयर सिलेक्ट करने के बाद उसे स्टेटस दिखाई देता है कि उसका रिफंड बैंक में जमा हुआ है या अभी भी पेंडिंग है या क्या दिक्कत आ रही है, जिस वजह से वो स्टेटस जो है वो बिना लॉगिन करे ही Income Tax Portal पर ये फैसिलिटी, ये फंक्शनलिटी जो दी गई है उसको यूज कर सकता है। लेकिन दोस्तों अब जो नई अपडेट है जिसके अंदर Income Tax Portal ने इसको डिसेबल कर दिया है, यानी आप अब जो है नो योर रिफंड स्टेटस जो है वो चेक नहीं कर पाएंगे। अगर आप जाएंगे Income Tax Portal पर नो योर स्टेटस में तो उस केस में ना ही आपको पान कार्ड कहीं डालने की डिटेल होगी, ना ही आपको असेसमेंट ईयर सिलेक्ट करने की कहीं डिटेल दिखाई देगी, यानी अब आप नो योर रिफंड स्टेटस जो है वो चेक नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों बहुत सारे टैक्स पेयर को दिक्कत हो जाएगी, परेशानी हो जाएगी, क्योंकि अगर उन्होंने रिफंड स्टेटस चेक करना है तो वो कहां पर चेक करें। तो दोस्तों इसके लिए जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने अपडेट किया है वो अपडेट जो है वो अब आपको Income Tax Portal के लॉगिन करने के बाद दिखाई देगी, यानी नो योर स्टेटस रिफंड जो है वो आपको लॉगिन करने के बाद, यानी एक बार आप अपनी यूजर आईडी पासवर्ड डाल देंगे, उसके बाद लॉगिन करने के बाद सर्विस टैब के अंदर जो साइड बार में दिया गया है राइट हैंड साइड में सर्विस के अंदर आपको नो योर रिफंड स्टेटस दिखाई देगा। आप वहां पर डायरेक्टली जो है असेसमेंट ईयर सिलेक्ट करके, क्योंकि पैन कार्ड आपका ऑटोमेटिक आएगा जिसको आप चेंज नहीं कर पाएंगे, आपको सिर्फ असेसमेंट ईयर सिलेक्ट करना है और असेसमेंट ईयर सिलेक्ट करके आप डायरेक्टली अपना रिफंड स्टेटस चेक कर सकते हैं क्या, क्या आपका रिफंड जो है बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो गया है या फिर आपकी जो बैंक है वो इनवैलिड हो गई या वैलिडेट होना अभी बाकी है। तो ये जो रिफंड स्टेटस है या आपका रिफंड पेंडिंग है, ये स्टेटस अब आपको पोस्ट लॉगिन के बाद दिखाई देगा, यानी प्री लॉगिन के बाद जो फंक्शनलिटी दी गई थी पहले, जो फंक्शनलिटी Income Tax Portal पर आपको प्री लॉगिन से पहले यानी बिना लॉगिन करे ही आप चेक कर सकते थे, वो बंद कर दी है और अब आप लॉगिन करने के बाद ही नो your refund status जो है वो चेक कर पाएंगे। तो जिन लोगों के पास लॉगिन होगा, रजिस्टर होगा, वही अपना रिफंड स्टेटस जो है वो चेक कर पाएगा। इसके अलावा कोई और टैक्स पेयर जो है किसी और का भी रिफंड कभी भी चेक नहीं कर पाएगा। अब तो यहां पर जो फंक्शनलिटी जो है वो ऑनलाइन पोस्ट लॉगिन के बाद अवेलेबल कर दी गई है। दोस्तों आइए अब बात करते हैं दूसरी बड़ी अपडेट जो आपको Income Tax Portal पर देखने को मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपका रिफंड जो है वो फेल्ड हो जाता है, यानी अगर आपने Income Tax Return भरा, रिफंड क्लेम किया, लेकिन आपने बैंक अकाउंट गलत चढ़ा दी या बैंक अकाउंट आपका वैलिड नहीं है, जिस वजह से आपका रिफंड जो है वो फेल्ड हो चुका है, आपके बैंक अकाउंट में नहीं आया है और आपको रिफंड री इशू रिक्वेस्ट करनी है, तो उस केस में आपको Income Tax Portal पर जाना है और Income Tax Portal में सर्विस के अंदर ही आपको रिफंड री इशू की रिक्वेस्ट दिखाई देगी। वहां से आप रिफंड री इशू करवा सकते हैं, नई बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हैं और रिफंड री इशू के लिए रिक्वेस्ट भेज सकते हैं। अब दोस्तों Income Tax Portal पर एक और नया चेंज आया है, वो ये है कि अब आप पेंडिंग एक्शन के अंदर ही राइट साइड के अंदर जो टैब्स दी गई है उसके अंदर पेंडिंग एक्शन के अंदर ही वर्क लिस्ट के अंदर रिफंड री इशू रिगार्डिंग जो डिटेल है वो दिखाई देगी आपको। आपको कहीं और नहीं जाना, आपको पेंडिंग एक्शन के अंदर वर्क लिस्ट के अंदर जो भी आपका असेसमेंट ईयर होगा वो दिखाई देगा, आपका पैन नंबर क्या है, आपके एक्नॉलेजमेंट नंबर क्या है और किस कारणवश आपका जो रिफंड है वो यहां पर फेल्ड हुआ है यानी अनपेड हुआ है, तो वो भी डिटेल इसमें आपको दिखाई देगी, जिसमें कहा जाएगा कि टैक्स पेयर को अपनी बैंक अकाउंट ऐड करनी है, वैलिड बैंक अकाउंट, क्योंकि आपकी जो पिछली अकाउंट थी शायद वो इनवैलिड हो गई है या वैलिडेट नहीं हुई है, इस वजह से आपका जो रिफंड है वो रिजेक्ट हो गया है। तो आपको साइड में रिफंड इशू का री इशू का टैब भी दिखाई देगा, वहां से आप रिफंड री इशू रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं। तो अब एक नया ऑप्शन आपको पेंडिंग एक्शन वर्क लिस्ट में भी दिखाई देने लगेगा। तो दोस्तों ये दो नई अपडेट जो है वो Income Tax Portal पर जो है वो आपको अब देखने को मिलेगी। अगर आप अपने Income Tax Return file करते हैं तो ये दो नई अपडेट जो है वो आप पोर्टल पर जाकर चेक कर सकते हैं, जिसके अंदर नो your refund status आपको पोस्ट लॉगिन के बाद दिखाई देगा और वर्क लिस्ट के अंदर आपको रिफंड अगर आपका रिजेक्ट हुआ है, फेल्ड हुआ है, तो उसके रीजन के साथ आप रिफंड री इशू की रिक्वेस्ट भी वहां पर कर पाएंगे। तो ये दो मेजर अपडेट जो है वो Income Tax Portal पर करी गई है। ये अपडेट अगर आपको पसंद आई है तो इस अपडेट को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि और लोगों तक इस अपडेट के बारे में जानकारी हो। दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया तो ज्यादा से ज्यादा शेयर, लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। आज का वीडियो यहीं खत्म करते हैं, धन्यवाद।